तो अड़ी सन्मक अमरता प्रेतम दी लिखी होई कहाणी है एक होका कर्मों ने गड़वे विच लसी पोई ते फेर अध्यों भी बहुते खाली गड़वे नू वेंदी होई आखण लगी आज वड़ी सर्दार नी निदे सी किते सोखनर राजी ते है सर्दार नी निहाल कौर ओने कड़ी को पहला चौंके विच आई सी चुल्ले उत्ते रजदी खीर हे था आगदा पामबड वेह के ओने लकड़ा पछाँ खेच दितियां सान्द वीरोल कुडिये खीरां कदे एड़ी आगते वी रजदियाने खीर हे था डाड़ी मठी आग बाड़ी दिये ओसने सी सुवेरे देही दी चाटी ओसने आप रिड की पर लस्य पुनदी होईने वीरोनु आख्या सी के ओन कड़ी को अराम करेगी जेड़ा वी कम्मी कमीन आवे वीरो ओसनु लस्य देदेवी बड़ी सरदार नी राजी शायद ओर न कम्मियाने वी लस्य लेन लगया ए गल बाता नहीं। ओ अंधर ले कम्रे वीच सी पर इस विले जदौ ओ चौंग के वीच बैठे सी तदलीजां तो पार बैठी होई कर्मोंदी आवाज ओसने आप सुनी राजियां कर्मों तु राजियां निहाल कॉर ने अंधरों आवाज दिरती कर्मों ने छेती नाड दली जांदे कोड आके अंदरवाल चाक्या ते अपने एक हाथ नू मत्थे नाड शोहां दी हुई आखन लगे तेन्नों सत्ते खैरां सरदार नी आज तेन्नों डिठा नहीं सी मैं आख्या मेरी सरदार नी वल होवे से कमी कमीन सारे ही निहाल कौर दियां बलाई लेंदे सन इन नमी गल नहीं सी पर तावी निहाल कौर नो जापया के कर्मों ने लसी लेंदियां ही जड़ा उनों याद किता सी जरूर कोई हूर गल सी ताइयों जो निहाल कौर ने कर्मों वल देख्या तक कर्मो ने गडवे दा मू उदे वल हीता होया सी, ने हाल कोर समझ गई, ते वीरो वल वेख दी होई आखन लगी, मखे कर्मो नू गडवा पर देया कर, हेदे निक्के निक्के जीने लसी पीडवाले, रब तेनू बोता दै, तेरे हाथ इन्ने सबर कते ने के न्याणे दो दो वार लसी जाड जांदेने, होर लसी लेंदी होई कर्मो नि आख़्या, ते पा में इस वेले उसणू लसी देंद थे हथ विरो दे सन, पर कर्मो जो कुछ आखदी पही सी, ओ निहाल कौर दे हथानू आखदी पही सी, कर्मो चली गई, तशन हो, निहाल कौर नो ओदिया विच सरदारनी तो बड़ी सरदारनी बढ़ गई सी पता नहीं उनों बड़ी सरदारनी कैन दा ख्याल सब तो पहला किसनों आया सी शायद सार्यानों एकठा ही आगया सी करदी मेरी तो लेके कार खानने दे मुणची मनीम ते कमी कमीन उसनों बड़ी सरदार्नी कैन लग पैसन इतों तक के करदे मालक सरदार ने वी कल उसनों बड़ी सरदार्नी आखे बलाया सी ते फिर निहाल कौर नों ख्याल आया के परसों उसने आप ही ता मेरी नों आख्या सी के जा छोटी सरदार्णी नू ओदे कमरे बिच्चों ब्ला के लिया सो ज़े कोई छोटी सरदार्णी हो गे तब अड़ी सरदार्णी आपपई बढ़ जानी सी निहाल कॉर नो ख्याल आया ति फेर किन्ने ख्याल निकके निकके चोडा बांग उदे मन दे दोद विच रिजन लग पे रिज दे ख्याला मिच्चू एक ख्याल एवी सी के वीरो जदों दी इस कर विच छोटी सरदावनी बनके आई है उदों दी उरात नो सौन लगया एक निजम वांग निहाल कौर दे कमरे विचों दी ते उदी मंजी दी ही उते वैके उदे पेर कोट दी निहाल कौर ने न ते दी डोड़ी तोरनी सी न पुत्तर दी डोड़ी लिवनी सी पर जदों हत्थी व्याही सौनकन उदे पेर कोट दी ता निहाल कौर नो जापदा उने ते भी वेख लई ते नूवी ते निहाल कौर ने एक डुंगा सा परके बड़े हस्रे होठा नाल अपने आपनो मना लिया के वीरो उस दे तेवी है ते नूवी निहाल कौर ने अपने सरदार दे दोजे व्या ले एक उड़ी वीरो आप लबी सी साक चंगे करांतों भी मिल दे सन पर वो सारे सरदार नू नहीं सन मिल दे सरदार दे हवेली नू मिल दे सन सरदार दे स्यानी उमर तो डर दे जेड़े वी साक लेके उन दे सन वो साक करन तो पहला हवेली नू अपनी तीदे ना करवा लेना चोंदे सन सर्दार अपनी हवेली दा वारस जरूर लबदा सी, पर हवेली नू उस औरदे ना नहीं सी कर सकदा, जेदी कोख ने कोई वारस ता पता ने कदों जमना सी, हाल दिकडी सिर्फ उधी पुएकवानी करनी सी ते सर्दार ने दूज्जा व्याकरन्तों ना कर देती सी, पर एस ना वेच एक हौका रड़या हुया सी, निहाल कौर ने एह हौका सुणया सी, ते इंज उसने एक बड़े निमाने जे कर दी एवीरो लब के अपनी सर्दार नू देती, ते उधे बदले, उधा हौका आप ले एक दन सरदार ने कंद विच लगिया हुई, अपने लोहे दे अलमारी खोली, ते किन्ना चर्क खोली अलमारी दे अग्ये Seriously कुछ सोचता रहा। बढ़ी सरदार ने कर शब्च्य के गई है। सरदार ने वीरोनु काल्या पैखे पूछिया। बड़ी सर्दार ने कर नहीं से, सर्दार ने अलमारी बंद करके चाबी बोजे विच पाले ते कार खाने जान्दा बीरो नू आख गया, के निहाल कौर जिस विल्ले वी कार रावे, ओ हेठा मौन्ची नू अवाज देके मेनू कार खाने विच सनेहा बेज दीवे, निहाल कौर जिस विल्ले आई, बीरो बार ले खोरे उत्ते, बड़ी काबरी होई बैठी सी, उसनो हुने एक उल्टी आई सी, निहाल कौर ने बीरो दी बाँ थम्मी, ओदे मोडे कुटे, ते उनू मंजी उते लटाया, पर बीरो ने कंब दे कंब दे पैर, मंजी तो हेठा ल ते उड़के निहाल कौर दे पैर फड़ ले, सरदार नी, तो मैंनो एक दन आख्या सी, के मैं तेरी तीवियां, ते नू भी, ते अज मैंनो पामे अपनी तीई समझ के बचा ले, ते पामे नू समझ के, वीरो बिल्क उठी, ते विल्क दी वीरो ने निहाल कौर नो दस्या के पिछे जदो उदा प्रा उनू मिल्ड आया सी, तो उदे प्रानू कुझ पैसे यांदी डड़ी लोड सी, वीरो ने उसनू कुझ पैसे वी दित्ते सन, पर पैसे उदे कोल बड़े थोड़े सन, इसले उसने सरदार दे बोजे विच्चों, अलमारी दी चाबी चुरा के, लोहे दी अलमारी खोली सी, ते अलमारी विच्चों, चान्दी दे पांडे कड़के, अपने प्रानू दित्ते सन, ए तेरा अपना कार्य वीरो, जेतु अपने कारनू अपने हत्थी उजाडेंगी, गल अजे निहाल कौरदे मूबच से वीरो तमक उठे, एक कार ना मेंनू कड़ी अपना लगा, ना लगना है, पर ए मैं तेरे नड़ा इकरार करनी है सदार ने, अगो मैं कड़ी इस कर दी कोई चीज किसी नू नहीं दियांगी, मैं उस दिन भी गलती किती सी, एमें कर वेठी, पिछों पश्ता रही हैं, मैंनू पता है मेरा व्या करन लगया, मेरे प्यों ने मेरे प्रादे कारोबार दा वास्ता पाके तेरे कुणों दो हजार रपया मंगया सी, तो दो हजार रपया दे देता, मेरे प्यों ने व्या कर देता, मेनू वेचन मेच की कसर रह गी, दो हजार पिछे मेनू एस बुढ़े सरदार दे पल्ले पा देता, मेरे प्य वीरो निहालकॉर त्रब के बीरो दे मुवल वेखन लगपे। निहालकॉर ने वीरो दे लाज रखले। सरदार हूं कैदता के अलमारी विच पैचांदी दे पांडे बड़े पुराने सन। उने उपांडे कड़ के कोज चांदी अपने कुड़ों पाके सन्यारे नू नमे पांडे कड़ने दित्ते हुई हान। सरदार दा फिकर मुख गया, पर निहालकॉर जदों भी बीरो दे मुवल वेख दी, उदे मन वेच एक फिकर शड़ पैंदा। बीरो दियां कालियां पौरियां बरगियां अखा सन। रंग जरा कु सावला सी, पर सावले रंग विच जुआन्नी पीड़े आट्टे वांग गुजी हुई सी। उदियां वामां बेलड़े वांगोल ती पीडियां सन। मासुत्ते चुंडी ने सी परीजान दी। निहाल कौर नुजापन लग पया के सरदार कुणों जिड़ा होका लेके उने अपने जिन्ने पालिया सी, वीरो ने ओही होका उदे कुणों लेके अपने च्छाती विच पालिया है। ते फेर वीरो नुद दिन चड़ गए। हवेली बहुत बड़ी सी, पर मुबार्का इन्या सन के हवेली विच में ओधिया नहीं सन। सरदार दा पैर पौएते नहीं सी लगदा। ते निहाल कौर वीरो नुद पैर पौएते नहीं सी लौण दिन्दी। पर लोग ना सरदार नुद इन्या मुबार्का दिन्दे सन ना वीरो नुद जिन्या निहाल कौर नुद। मैं जम दा चोड़ी पौवाले नाएं, पिछो ना आखी। मैं बड़ी सरदार नियां, तो छोटी सरदार नियें। सो पहला पुत्तर बड़ी दा, पिछो होर जेडे जम्मेंगी ओ तेरे। निहाल कौर हस के वीरो नुद आख दी। निहाल कौर नुद आप नहीं सी पता लगदा पया कि उदे मान वेच कोई घुज्जा शिपावी मलाल क्यो नहीं सी। उने अपने हथी अपना खावंद एक प्राई औरत नुद दे दित्ता सी। ते होन उसने सारी जम्में जायदत वी एक प्राई औरत दे पुत्तर नुद देनी सी। टूडे हार ये मैं केडे वेले तेनू अपनी ती तेनू आख्या सी। मैं सच्चे मुच्चे एक सास मावां गहां। मैंनू कदी एच इत्ता नी रहन्दा के तू मेरी। निहाल कौर दी इस गल नू वीरू टुक देन्दी ते हस के आखदी सरदार नी मैं पामें तेरी कुछ लग ने यां पामें नहीं पर ए मैंनू पताए कि मैं तेरी सौंकर नहीं लग दी। निहाल कौर ने तर खान को जिड़ा पंगूडा बनवाया। उस पंगूडे नू चांदी दियां कंटियां बननिया। सुचे पट दी उसने निगी जी रजाई बनवाई छोटी जे। शेर दा एक अंग्रेज अफसर एक महिन्य दी छुट्टी बलायत चलिया सी। बलेती स्वेटर रेशम बरगे होंदेने। निहाल कौर ने आख्या ते उस अंग्रेज अफसर नू पक्का किता के वो निके निके दो स्वेटर उत्थों ख्रेद के जरूर लियावे। अपने विल्ले निहाल कौर ने स्याणिया धान्यानू भी विखाया सी। ते बड़े शेरां विचे जाके डक्टरानू भी। पर अपने विल्ले कदी किसे देवी देवते दी मन्नत ने सी मन्नी। विरो नू जदो पूरे तेन दन लक्वेच पेड हुंदी रही। निहाल कौर ने उस दिन अपनी जिंदगी वेच पहली वार सुखना सुखी। ए नाज करंदा विल्ला सी। विरो चौदी ता हून दूर दसौर्दिया फर्माइशां भी पासक्दी सी। सरदार हुन उदे मूवल वेखदा, उदे मूद बोल उडेखदा सी। पर निहाल कौर नू पता सी के विरो दे संग अजेवी इन्नी है के उन्नी नगूनी अचार दी फाड़ी वी मंगणी हुंदी ता निहाल कौर दे मूवल वेखदी। इसलिए निहाल कौर आपपे वीरो दे मन्द त्यान रखदी। एस सारे बेले वेच वीरो ने अपने मुहों जे कुछ जोर नाल आख्या ता इकको गल आखी के वेडे वेच रसी नाल टंगे हुई गोंगणुआ दे हार नू लाके परा रखदी। इना नू वेखके मेरे जीनू कुछ होर नदाए। इंज लगदाए जिमें केसे दा मास पेले-पेल करदा होगे। दे रोने आख्या। फेर वीरो दे माल वेच पता ने की आया, जदो उसनू नौमा में ही न लग गया, तो उसने जद फ़ड़ ले कि अपने पेके करज लेपा कटेगी। सरदार उदी जद ने सी मन दा। निहाल कौर बड़े बास्ते पॉंदी सी पर वीरो ने एक ही हट फाल लिया कि उदी पेंड एक बुड़ी बड़ी सियाणी है। उनू सर्फ उसे दाई उते इतबार है, होर किसे उते नहीं। ते उसनू जगेन है के उजे इते रहेगी ता शेरे डक्टरियां दे हत्तों जरूर मर जाएगी। ए डर बड़ा माडा हुंदा है। डक्टरा ने भी सर्दार नू सरा दिती। पर सर्दार दे मान विच कुछ होर डर सी। वो निहाल कौर नू एकलवांजे लजा के आखर लगा। मैंनू डरे के जे इनू उते कुड़ी हुई ता ए दे माप्या ने किसे दे मुंडेना बनेगा। फिर एदा ते एहो एलाजे के मैं एदे नाल चली जननी है। मेरे कोल हुंदेया ओ कुछ नहीं कर सकनगे। निहाल कौर ने सोच सोच के आख्या। सर्दार मान गया। वीरो ने भी कोई उजर ना किता। निहाल कौर ने कर दी मैरी नू भी सेवा करली नाल लेलि ते वीरो नू लेके वीरो दे पेके चली गई। वीरो दा जनेपा ओखा नहीं सी ओ पारजुआन सी तांद्रुस्त भी बड़ी सी ओधी मा ते पर जाई भी उनू मजाग कर दिया। ये ते एमें डर दिये। पुत्तर जम मन दा की हुंदा ए। एक चीक मारी ते पुत्तर जम चड़िया। निहाल कौर ने वीरो दे पेकें उकते किसे तरह दा कोई पार ने सी पैन देता। खुले हथी खर्च कर दी। सारे उसनू सरदारनी सरदारनी आख दे ठक दे नहीं सन। निहाल कौर हस के आख दी। एक चीक मारी ते पुत्तर जम चड़िया। पर जे ती जम चड़िया। निहाल कौर हस के पुछ दी। एक चीक पीड़ दी ते एक चीक गम दी। वीरो दी पर जाई आख दी। खुशियां ते पुत्तर जियां हों दियानी। ती आधी का दी खुशी। निहाल कौर नू पामे अपने मन वेच एक ड़ड़ी चीज पें। मैता अपने जिंदगी विच ना एक चीक मार के वेखी न दो। पर उसने अपने हस्दे होठा ना अपनी चीज नू अंदरे अंदर पी लिया। फिर जेस रात वीरो नू पीड़ा छड़िया। ओधे दंदा हेट देखते होई जवान होठा ने उना पीड़ा नू इस तरह जर लिया के दूजे कन अवाज ना पहुंची। सिर्फ एक को वार उदी एक चीक सुनाई दिती। ते फेर दाई ने वीरो दे सरांदी बैठी निहाल कौर वाल वेख के आख्या सरदार ने मुबार्का हून। आ तेरी चोड़ी पुत्तर नार पर दिया। निहाल कौर ने म उदे नू भी चोड़ी विच पाया मुबार्का नू भी। पर स्वेर सार जिस विल्ले उतार देन लगी तव वीरो ने निहाल कौर नू अपने कोल बला के अपने दोमे हत उदी पैराउंती रख देते। सरदार नी मैं जग जहान अगे चूट बोल सकती हैं पर तेरे अग मैं सरदार दी देनदार नहीं पर तेरी देनदार हां। ए मुंडा जे निरा सरदार दे विड़े विच खेड़ना हंदा मैंनू कोई उजर नहीं सी पर मैं ए तेरी चोड़ी नहीं पा सकदी ए तेरी चोड़ी दे काबल नहीं। की पे याथ नहीं है वीरो, कीता ते हासे पाने सी, पर हासे दा विनासा खोरे इंजी हुन्दा है, पर तेनू सची दस्था, मैंनू अपने ले कोई पस्तावा नहीं, जे कोई पस्तावा आए, तो तेरे ले। वीरो, तेनू याद है, मैं एक फेरा पेके आईसा, पिसले बरे, तो अड़ा मुंची मेरे नाड आया सी, मैंनू पेके आनू मलोण ले। ये थे सारे पेंड वेच एक अल फ्याल गई सी, के मेरे माप्या ने रुपईया लेके मैंनू एक बुढ़े सरदार नाड व्या देता है, सरदार कदे इस पेंड नहीं आया, मेरा पेवई मैंनू तो अड़े शैर लेके गया सी, ते गुर्दवारे वेच लामा पड़ा आके, तो अड़े कार छड़ाया सी, मैं जदू पेंड आई, जणी खाणी ने मैंनू पुछिया, के मेरा सरदार किन्नाक बुढ़ाए, त मेंनू की सुझी, मैं उननू गड़ों लॉंड याक देता, के मेरा व्याब बुढ़े नाल नहीं होया, तो अड़ा मुण्ची बड़ा जुआन सी, सुना भी सी, मैं उननू विखाया, ते आख्या, के वो मेरा करवाडा है, सारिया मेरी किस्मत ते हैरान रह गीन्या, मुण मांदी दिया, क्लीचडिया, खरीद के उननू वांड देतिया, छे सात दन मैं इति रही, रोज हास्या ठठा कर दिया, मैंनू वी ये जापन लग पिया, के मेरा व्याब ओदे नाल ही होया है, हूर किसी नाल नहीं, साड़ा मुण्ची मदन सिंग, हाँ, पर मैं हुण पर्त के सर्दार दे कर नहीं जाना, ना इस मुण्डे नू लजानाए, मैं एसलिए जद बन के इत्थे आई हा, मेरी कित्ती मेरे अग्ये, मैं होर तेरे को लो कुझ ने मंग दी सर्दार ने, बस एको गल मंग ने है, सर्दार नो उस मुण्ची दा नाम ना दसी, ने ते उ मुण कुझ नो नौकरी तो कड़ देवेगा, पर मदन सिंग दा था व्याह होया भी रो, ओधे कर दो बाल ने, एसलिए ओ डरदाए, के जे सर्दार नो पता लग गया, ता ओधी नौकरी जानती रहेगी, ओने केड़ा मैंनो अपने कार्व सोनाए, मैं क्यों ओधी नौकरी आके अखा मेटले या, ते फेर जिस वेले उने अखा खोले या, वीरो दी चोड़ी विच पया होया, ओधा पुत्तर, ओधी चाती विच्चों, दोध पेलले मू मारता पयासी, ते निहाल करनो जापया, सर्दार दा चीड़ा होका, उने अपने जिम्मे लाले यासी, ते व झापयासी, शुक्रिया दो